कक्षनवी दस्वी बारवी क्रसी संकाय विसागनेत अदैसोला छेत्र मती एक प्रिज्म का आयतन तथा उचाई क्रम से 114 घं सेंटीमीटर है तथा 12 सेंटीमीटर है तो आधार का हमको छेत्र फल ग्याद करना है तो सबसे पहले हम यह प्रिज्म के आयतन का फर्मले लगाएं कहे का प्रिज्म का आयतन जो प्रिज्म का आयतन होता है वो होता है आधार का छेत्र फल ग्यूणेत उचाई के बरावर हमारे पास में दोन जनकरी दिया है क्या दिया है प्रिजम का आयतन दिया है प्रिजम का आयतन दिया प्रिजम का आयतन वो हमारे पास है कितना 144 गन सेंटीमीटर प्रिजम का आयतन है और प्रिजम की उचाई प्रिजम का आयतन दिया और प्रिजम की उचाई भी हमारे पास में दिये, कितनी दिये, तो वो दिये 12 cm, यह हमान रखेंगे, प्रिज्म का आयदन, उसकी जंगा हम रखेंगे 124, बराबरी से, क्या, आधार का 6 तरफार, इसको हम को ग्यात करना है, गुनेत 12 cm, इस 12 cm का 124 से भाग हो जाएगा, तो अगली स्टेप में, इसको हम ऐसा लिख सकते हैं, क्या, आधार का 6 तरफार, बराबरी से, 124 बटे, 12, बारा का भाग देंगे, तो बाराम बारा, एक सो चो तरफार, तो क्या, प्रिज्म का आधार का 6 तरफार, आधा, प्रिज्म के, आधार का 6 तरफार, आधा, प्रिज्म के, आधार का, जो 6 तरफार हमको मिला, वो केतना मिल गया, बराबरी से, 12 cm, उमेद हैं, आप सब कोई समझ में आया होगा, आज के लिए इतना ही से इसका धन्यवाद,